नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। ये बात मुझे वीडियो बनाना इसलिए पड़ रहा है, इसके बारे में बताऊंगा। यूरोप का वीजा मिलने के बाद मुझे पैसा दो, सबसे कम वीजा चार्ज मेरा है। जी हाँ, ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, ये बात आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, सोचने के समझने के बाद कमेंट करना। अगर आप भी ऐसी स्थिति में हैं तो प्लीज़ मुझे आप कॉन्टेक्ट करना, ताकि इस पे हम और बातों पे थोड़ा सा गौर करके लोगों के साथ ये बातें शेयर कर सकें, जिनसे लोगों को वीज़ा मिल सके और वो उसको वो विदेश तक पहुंच सकें। यूरोप के बारे में खास तौर से हम बात करने वाले हैं, तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। भाई देखिए, अगर आप चाहते हैं, देखिए यूरोप के लगभग 50 प्लस कंट्री है, बावन के करीब कंट्री हैं, उसमें से नाइन्टी नाइन्टी थ्री कंट्री शेनिजन में आती है, आपको पता है शेनिगन बोल सकते हैं। उनतीस कंट्री। आजकल के टाइम की कंडीशन ये है कि 99% लोगों को जाना है यूरोप, ठीक है जी। अब मेरे पास जो भी इंक्वायरी आजकल दुबई, कतर, मस्कत, बहरीन के तो मैंने वीडियो बनाने छोड़ दिया, आपने देखे होंगे। AshokLLB अपना जो चैनल था खास तौर से गल्फ के लिए ही था, लेकिन भाई साहब आप लोग पसंद नहीं करते वीडियो तो हम बनाएं क्यों, फिर फायदा क्या होगा मेहनत करने का। तो हम भी यूरोप की तरफ ही चल रहे हैं, आपको जो भी हंड्रेड परसेंट राइट इन्फॉर्मेशन देते हैं। अगर मेरी न्यूज़ को कोई गलत साबित करता है तो मुझे सबूत दो, मैं आपको इनाम देने की भी तैयारी कर लेता हूं, ठीक है जी। आज हम बात करते हैं कि विदेश आप यूरोप जाना चाहते हैं तो भाई साहब वीजा देने के बाद पैसा दे सकते हैं आप मुझे, ठीक है जी। या फिर यूरोप पहुंचकर भी आप मुझे पैसा दे सकते हैं। यूरोप जाओ मात्र पचास हजार रुपए में, ये भी स्कीम हमने लॉन्च कर रखी है। पचास हजार यहाँ दे दो, बाकी जो खर्चा होगा वो आपका कंपनी दे देगी। इससे ज्यादा क्या बेनिफिट होगा भैया, आपको ये पैसा वापस और मिल जाएगा। बहुत सारे ऑफर आते रहते हैं कि एक बार आपका खर्चा लगता है, उसके बाद कंपनी आपको पैसा भी वापस कर देती है, ठीक है जी। सब कुछ हम करवा के दे देंगे आपको, कोई हेल्प कुछ को मतलब आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, सब कुछ हम देंगे करवा के, ठीक है जी। इतना कम चार्ज में आप बात करते हैं भाई वीजा कैसे मिल सकता है, तो हम आपको देने के लिए तैयार हैं। ऑफिस वाले इतना सस्ता वीजा क्यों कर देते हैं? ऑफिस का मतलब मुझे आप समझ सकते हैं, इतना सस्ता वीजा क्यों मिल जाता है, ठीक है जी। हम एक नंबर का काम दो नंबर में कैसे करवा के देंगे ये भी हम बता देंगे। तो ये मैंने सात आठ दस पॉइंट लिखे हैं। ये पॉइंट पिछले कुछ टाइम से मेरे पास आप लोगों की इंक्वायरी आई, जिससे मेरी बात होती है, जो मुझे फीस देते हैं उनसे मेरी बात हो जाती है, उनकी मेरे पास डॉक्यूमेंट आते हैं, ऑफिस वालों के बारे में पता चलता है, बहुत सारी रेल जो है डिस्कशन हो जाती है। कई लोग तो ऐसे होते हैं भाई साहब कि छह सौ रुपए के चक्कर में वो लाखों रुपए की इंक्वायरी ले लेते हैं, कम से कम बीस पच्चीस मिनट तक बात। मेरा भी दायित्व बनता है कि जो भी उनकी इंक्वायरी हो वो खत्म करो। कुछ लोगों की इंक्वायरी एक मिनट में खत्म हो जाती है, छह सौ रुपए दिए आपने, एक मिनट में मामला खत्म। और कुछ भाई साहब छह सौ रुपए देने के बाद बीस तीस मिनट भी लग जाता है, और कईयों की तो इंक्वायरी पेंडिंग रह जाती है, दूसरे दिन भी मैं बात कर लेता हूँ क्योंकि मेरी वो जिम्मेदारी बनती है। अब देखो, थोड़ा सा गौर करने की बात है, यूरोप सबको जाना है। मैं बात करता हूँ व्हाइट कलर जॉब की तो बात नहीं करते, जो इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं। हालांकि मेरे पास आजकल उनके भी फोन आ रहे हैं। कल परसों तो एक बहुत बड़े आर्मी ऑफिसर का भी फोन आया था, जिसको हकीकत बताऊं लोगों ने झूठ बोल के पैसे ले लिए, है ना। देखिए, वीजा देने के बाद पैसा दो, ये कितने लोगों के साथ ये बात होती है, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। सोशल मीडिया पे भी इतने सारे वीडियो आपको मिल सकते हैं इस नाम से, वीज़ा देने के बाद हम पैसा लेंगे। ये इसलिए है कि मेरे पास बहुत सारे लोग आप वीज़ा डालते हैं तो मैं उनसे बात करता हूँ, सर वीज़ा तो हमें दे दिया, एजेंट ने बोला वीज़ा देने के बाद पैसा दे देना। मैं बोला भैया अब क्या हुआ, पैसे नहीं दिए? बोला सर नहीं दिए, आप बताओ वीज़े वीज़ा के पैसे देने हैं नहीं देने हैं। ये मामला होता क्या है, ये वीज़ा जोर मार के दो तीन चार हज़ार का वीज़ा होता है, एजेंट इसमें रिस्क लेता है, ठीक है जी, बदले में वो आपका पासपोर्ट रख लेता है, पासपोर्ट जमा कर दिया तो वीज़ा अगला देगा फिर पैसा लेगा, लेकिन ये वीज़ा उस देश के लायक नहीं है जो आपको विजिट वीज़ा दे रहा है। बात हो गई क्लियर। मैं बंदों को मना कर देता हूँ, मैं बोलता हूँ भाई साहब चार हज़ार का वीज़ा है, उसको बोल भैया चार हज़ार लेता है, पासपोर्ट देता है तो बात कर, वरना तीन हज़ार लगेंगे, पासपोर्ट हम दूसरा बनवा लेंगे। दूसरा मामला है यूरोप पहुंचकर पैसा दो। ये ये भी आपके साथ ये कंडीशन आती रहती होगी। कल रात को मेरे एक बंदे से बात हो रही थी, बोला सर मेडिकल के लिए बुला रहा, आप बताओ तो जाऊं, आठ हजार रुपये मेडिकल का लेना है, बाकी तो कोई खर्चा नहीं है ना। तो भाई साहब आप बताओ यूरोप का संभव है ऐसा? आपको लगता है कि यार दो तीन लाख रुपए किसी भी नॉर्मल देश का इंडिया में खर्चा है जेन्युइन, टिकट भी आती होगी साठ सत्तर हज़ार की, visa fees, embassy fees, appointment fees, VFS fees, agent के डॉक्यूमेंटेशन फीस, बहुत सारे चार्जेस होते हैं। वो पैसा कौन देगा जी? एजेंट आपको फ्री में भेज देगा। ये है बिल्कुल गलत बात, ऐसा नहीं होता है, ठीक है जी। दूसरा बात करें, यूरोप जाओ मात्र पचास हज़ार में, भाई साहब ऐसा कौन सा देश है जो आपको पचास हज़ार में भेज देगा? सोचने की बात है ना। ये तो सिर्फ यही है कि आप मुझे दे दो पचास हजार, ये मेरी जेब में, आप जाओ भाड़ में, समझ गए? तो ये बात बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होता है। दूसरी बात करें, पचास हजार यहाँ दे दो, बाकी कंपनी खर्चा दे देगी। कई बार मेरे पास ऐसी ऐसी लोगों लोग बोलते हैं सर कंपनी ये बोल रही है कि आप यहाँ थोड़ा पैसा दे दो, बाकी कंपनी बैन कर लेगी, जैसे टिकट का हो गया, वीज़ा का हो गया, ये पैसा कंपनी दे देगी। तो भाई साहब कंपनी जब इतना ही पैसा दे रही है तो ये बीस तीस पचास हज़ार का लफड़ा क्या है? ये गलत है। आपको ये पैसा वापस मिल जाएगा। कई बार ऐसा सुना होगा, एजेंट बोलते हैं एक बार यहाँ दे दोगे, बाद वहाँ पहुंचोगे। अभी मेरे पास एक बंदे से, देश तो मैं बोल रहा हूँ यार, शायद इराक था, कौन सा देश था, कि कंपनी आपको पैसा वापस कर देगी वहां पहुंचने के बाद। ये मामला रियल में देखा जाए तो कुछ हद तक सही है, लेकिन ये सही कहाँ है? गल्फ देशों में कुछ कंपनियां हैं, इराक में भी कुछ कंपनियां हैं, वही ऐसा काम करती हैं जो आपका थोड़ा बहुत पैसा लगता है वो कंपनी वहां पहुंचने के बाद आपको वापस कर देती हैं। ये भी उस ऑफिस पे लागू होता है जो बड़ी अथोराइज मैन पावर ऑफिस हो, जिसका मैं अक्सर वीडियो में जिक्र करता हूं वहीं पे। बाकी ये भी गलत है। सब कुछ हम करवा देंगे, आपको कुछ नहीं करना, आप घर पे रेस्ट करना, मजे से रोटी खाओ, खाट तोड़ो, बाकी हम तो बैठे ही हैं, यूरोप का वीजा लगवा देंगे, पासपोर्ट घर पहुंचा देंगे, विदेश पहुंच जाना। बिल्कुल गलत है, इस झांसे में मत रहना। इतने कम खर्चे में वीजा कैसे मिल सकता है, आपकी सोचने की बात है। ऐसा तब तक संभव है जब तक आप इंडिया में हो, तब तक ये सस्ता मिल सकता है। यूरोप के नाम से अभी आईफोन थर्टी सिक्सटीन लॉन्च हुआ, आपने पता हो, देखा होगा ना, वीडियो सर्च करना, बॉम्बे में इतनी लंबी लाइन लगी, मैं दुबई में देख रहा था इतनी लंबी लाइन लगी। यूरोप जाने वालों की स्थिति ये है, थर्ट जैसे सिक्सटीन प्रो मैक्स मोबाइल की लाइन लग रही है ना वैसे, तो भाई साहब पैसा देने वालों की लाइन लगी हुई है, तो फ्री में आपको कम पैसे में कैसे भेज सकते हैं, गलत है। ऑफिस वाले इतना सस्ता वीज़ा कैसे दे सकते हैं, नहीं दे सकते। सिर्फ उनको पैसा आपसे लेना है, झूठ बोल के बेवकूफ़ बना के, इसलिए आपको ऐसा बोल रहे हैं। एक नंबर का काम दो नंबर में कैसे होता है, आजकल बहुत सारी कंसल्टेंसी हैं। जैसे एग्जाम्पल समझो मैं बैठ गया, ऑफिस कर ली, मैं वीडियोस बनाता हूँ, आप विश्वास करके आ जाओगे। आप बकरी चराने वाले हैं, आप ऑफिस में बैठने वाले हैं, आप साइंटिस्ट हैं, आप डॉक्टर हैं और आप खेत में मजदूरी करने वाले हैं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप मेरे पास आओगे, जिस अमेरिका एक इंजीनियर साइंटिस्ट को भी अमेरिका जाना है, एक बकरी चराने वाला भी मेरे पास आता है, मुझे अमेरिका जाना है, मैं दोनों की फाइल एक्सेप्ट करूंगा, दोनों से पैसा लूंगा, दोनों के डॉक्यूमेंट तैयार करके मैं डाल दूंगा वीएफएस में। आपका वीज़ा बकरी चराने वाले का रिजेक्शन में आएगा और इंजीनियर साइंटिस्ट डॉक्टर है उनका वीज़ा लग सकता है। मुझे तो दोनों से जिसका वीज़ा कैंसिल हुआ उससे भी मुझे पैसा मिला और जिसका वीज़ा लग गया उससे भी मुझे पैसा मिला, मुझे तो घंटा फर्क नहीं पड़ता। तो एक नंबर का काम इसलिए दो नंबर में बता रहा हूं कि बकरी चराने वाला मजदूर आदमी अमेरिका का वीज़ा अप्लाई करवाता है, मुझे पता है इसका वीज़ा नहीं मिलेगा, लेकिन मुझे थोड़ा सा मेरा पैसा मिल रहा है इसलिए इस बंदे का लाख रुपए मैं खर्च करवा दूंगा, बीस तीस हज़ार मुझे मिल रहे हैं इसके लिए। तो ये होता है एक नंबर में, क्योंकि ऐसे मैं बोल दूं कि भाई तुम बीस हज़ार मुझे दे दे, वीज़ा तो तेरा नहीं लगेगा, वो तो बीस रुपए नहीं दे। लेकिन इसको बेवकूफ बना के एक नंबर में पैसा लेंगे, फाइल डाल देंगे, काम तो एक नंबर में हुआ है। दो नंबर में इसलिए बोल दिया कि उसको पता है कि नहीं होगा, फिर भी उसने डॉक्यूमेंट डाले। गब्बर सिंह की फिल्म देखिए ना, मरे हुए का इलाज किया जाता है, वो पैसे वसूले जाते हैं, उसको बोलते हैं एक नंबर का, दो नंबर का काम एक नंबर में। मर गया, मरने के बाद उसको घर वालों को बोला कि पांच लाख दे दो, नहीं दिए, उसका इलाज कर रहे हैं, ट्रीटमेंट चल रहा है, जबकि वो मर चुका था, है ना। फिर पांच लाख का बिल पकड़ा दिया, अगले देने के लिए तैयार हो गए। हालांकि वो तो गब्बर था भाई, नहीं दिए पैसे, फंसा लिए। तो कहने का मतलब है कि ये जो चीजें मैंने लिखी है वो सब कुछ फेक है, झूठी है, इनके झांसे में आपको नहीं आना है। आप लोगों की एक कमी यह है भाई साहब कि आपको जाना है यूरोप, अच्छी बात है, सपना सबका है, जाना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, यहाँ नेगेटिविटी की मैं बात नहीं करूंगा, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि आपके पेट में बड़ी प्रॉब्लम है, डॉक्टर को फीस नहीं देना चाहते, घर पे इलाज करवा लो या फ्री फोकट की कोशिश करते हैं। तो भाई साहब आपके साथ ऐसा ही होगा। मेरे पास इतनी सारी इंक्वायरी आती है, संतोष शर्मा जी बैठते हैं ऑफिस में, बेचारा वो तनख्वाह लेते हैं ना, फ्री में तो कोई का घर नहीं चलता ना। आप ये उम्मीद आप लेके फोन ये करते हैं कि संतोष कुमार जी फोन क्यों उठा रहे, डायरेक्ट AshokLLB फोन उठाएगा और आपका वीजा चेक करेगा, आपसे जो भी इंक्वायरी है वो फ्री फोकट में दे देगा। बाद में आप एजेंट को भुगतान कर पाओगे, चाहे वो लाख मांग रहा है चाहे दो लाख मांग रहा है। AshokLLB को जब संतोष जी बोलते हैं भाई साहब उनसे बात करने के लिए छह सौ रुपये डाल के कॉल कर लो, तो दोबारा आपकी मती मारी जाती है, दोबारा आप कॉन्टेक्ट नहीं करते हैं। सिवा दिन में एक बंदे से लेके तीन बंदों का एवरेज है, इनकी तो मैं गारंटी लेता हूं, दो से एक, दो तीन, एक दो तीन तो फीस डाल के बात कर लेते हैं। बाकी जितने भी कॉल हैं 93% एवरेज दिन में 100 से 200 कॉल का होता है। 100 से 200 कॉल रोज आते हैं, उसमें से दो या तीन बंदे फीस देते हैं हमें।
तो आपको क्या लग रहा है, एक बंदा, चलो वो लंबी बातें हो जाएगी उनको छोड़ दो। तो सिचुएशन ये है भाई साहब, जरूरी है पासपोर्ट जेब में उठाने से पहले, जेब में रखने से पहले मेरे जैसे बंदे से कंसल्ट कर लोगे तो गारंटी तो इस बात की तो है कि आपको कोई ठगेगा तो नहीं, काम होगा तो जेन्युइन होगा, लेकिन यहाँ तक तो आपकी मुश्किल होता है पहुंचना, है ना। तो ये कुछ मन में सवाल थे, आप क्या सोचते हैं कमेंट करके मुझे बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।